मोदी सरकार ने एक तरह का बहुत बड़ा अभियान चलाया, हर लोगों के घर तक गैस सिलेंडर पहुंचा दिए। उज्ज्वला योजना के तहत महिलाएं काफी खुश थी, लेकिन उस समय गैस की जो कीमत थी बेहद कम थी, पाँच छः सौ में मिलता था और डेढ़ डेढ़ दो सौ रुपये जो लोगों को सब्सिडी भी मिल जाया करती थी। लेकिन अब कुछ दिनों से लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि हमारे घर में सिलेंडर तो है लेकिन गैस डलवाने के लिए पैसे नहीं, चूंकि बारह सौ तेरह सौ रुपये जो है गैस की कीमत हो गई। तो बिहार के लोग कब तक उम्मीद करें कि ये गैस की जो महंगाई है और बाकी महंगाई कब तक कम हो जाएगी? एक बार मोदी जी चंपारण में आए थे और गांधी मैदान में जो है उनका बड़ा सभा लगा हुआ था, तो उन्होंने एक ऐलान किया था कि इसके बाद हम जब भी चंपारण आएंगे तो चंपारण के चीनी मिल के चीनी का ही चाय पी करके जाएंगे। लेकिन अब दिन प्रतिदिन स्थिति परिस्थिति यह है सर कि चंपारण के चीनी मिल की जो जमीनें हैं माफियाओं के हाथ चढ़ रहा है और लोग उस पर अवैध तरीके से कब्जा कर रहे हैं, वो कब तक बनेगा सर?
देखिए इसी के
अच्छा, हमारे चंपारण के कुछ मुद्दा हैं सर, जैसे पहला मुद्दा है एयरपोर्ट का। एयरपोर्ट के लिए केंद्र सरकार ने बहुत वर्ष पहले जो है कुछ पैसे भी जो है दे दिए राज्य सरकार को, लेकिन अब तक एयरपोर्ट नहीं बन पाया, जिसके लिए हमारे जो स्थानीय सांसद संजय जायसवाल जी है, स्थानीय विधायक प्रमोद सिन्हा जी है, ये लोगों ने अपना अथक प्रयास किया। लेकिन बहुत बार ये ट्रेंड चलता है कि चंपारण मांगे एयरपोर्ट, चंपारण मांगे एयरपोर्ट, लेकिन एयरपोर्ट बनती नहीं है। वहां पे रनवे भी है, जमीन भी है, लेकिन बनती नहीं है। ये कब तक बनकर तैयार होगी?
पटना में सेफ लैंडिंग नहीं होता, इसके लिए कोई चिंता नहीं है नीतीश। Nitish Kumar सिर्फ और सिर्फ अपने जीने के लिए जी रहे हैं। अब बिहार के विकास, बिहार के सुशासन से उनको कोई लेना देना नहीं। Nitish Kumar जी को मुख्यमंत्री बनाने का संकल्प उन्नीस सौ चौरानवे में लिया था और पंचानवे में लालू जी का अत्याचार झेल के मैं जेल में रहा, मेरे घर तोड़ दिए गए, पॉलिटिकल राजनीतिक समता पार्टी के निर्माण में जेल में रहा हूं।
हम्म, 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 हम्म,
कोई नेता नहीं बोल सकता है, जिसको दम है बताए हमको।
हम्म,
मैं लालू को जी को भी चिंता हूं, नीतीश जी को भी चिंता हूं।
हम्म,
नीतीश जी का एक आंदोलन बता दीजिए पूरे जीवन का।
हम्म,
Nitish Kumar कभी आंदोलन नहीं कर सकते। ये आदमी कट पेस्ट, यहां काटेंगे वहां जोड़ेंगे, यहां जोड़ेंगे वहां काटेंगे, यही है Nitish Kumar.
हम्म, हम्म, हम्म,
Nitish Kumar कभी कोई काम अपने नहीं किए होंगे जीवन में।
हम्म,
Nitish Kumar जी दूसरे पे निर्भर होते और आज भी दूसरे पे, लालू जी के कंधे पे हैं, पहले भाजपा के कंधे पे थे, अब सब कंधा खत्म होगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
Nitish Kumar जी को राजनीतिक तौर पर घर में बैठने का समय आ गया
हम्म, कम कहानी खत्म हो गई उनकी अब।
पूरी तरह। कोई देखिए, जनता समझती है ये व्यक्ति अब बिहार के लिए नहीं जी रहा है, अपने लिए जी रहा है।
हम्म, हम्म,
इस आदमी को कीड़ा काटता है प्रधानमंत्री बनने का, तो पिछली बार काटा था तो दो सीट आई थी, इस बार साफ हो जाएंगे, जनता समझ चुकी।
हम्म, हम्म, साफ हो जाएंगे। हम्म, अच्छा, हमारे चंपारण के कुछ मुद्दा हैं सर, जैसे पहला मुद्दा है एयरपोर्ट का। एयरपोर्ट के लिए केंद्र सरकार ने बहुत वर्ष पहले जो है कुछ पैसे भी जो है दे दिए राज्य सरकार को, लेकिन अब तक एयरपोर्ट नहीं बन पाया, जिसके लिए हमारे जो स्थानीय सांसद संजय जायसवाल जी है, स्थानीय विधायक प्रमोद सिन्हा जी है, ये लोगों ने अपना अथक प्रयास किया। लेकिन बहुत बार ये ट्रेंड चलता है कि चंपारण मांगे एयरपोर्ट, चंपारण मांगे एयरपोर्ट, लेकिन एयरपोर्ट बनती नहीं है। वहां पे रनवे भी है, जमीन भी है, लेकिन बनती नहीं है। ये कब तक बनकर तैयार होगी सर?
देखिए एकदम दुर्भाग्य है, Nitish Kumar हॉस्पिटल के लिए जमीन नहीं, रोड के लिए जमीन नहीं, आपके यहाँ फोर सिक्स लेन वहाँ से एक्सप्रेस वे शुरू होना है रक्सौल से, उसके लिए जमीन नहीं देना है।
हम्म। जी जी।
डेढ़ साल पहले सहमति बनी।
हम्म।
एयरपोर्ट के लिए जमीन नहीं। अरे तो किस काम के लिए जमीन है? आज जो चीज खरीदूंगा सौ रुपया में, दो साल के बाद वही तीन सौ रुपया हो जाता है। तो जिस राज्य में जमीन का दाम इतना बढ़ रहा है, इसका मतलब भ्रष्टाचार बढ़ रहा है, कुछ दूसरा नहीं है।
हम्म। हम्म।
जिस राज्य में अपराधीकरण हो वहीं पर जमीन का रेट बढ़ता है।
हम्म।
नीतीश बाबू जमीन दो, एयरपोर्ट बनाओ।
हम्म।
आप समझिए, उत्तर प्रदेश में चौदह एयरपोर्ट पर काम चल रहे हैं, झारखंड जैसा गरीब राज्य में चार एयरपोर्ट पर काम चल रहा है, और हम चौदह करोड़ आबादी
हम्म। हम्म।
और हमारे यहाँ मात्र तीन एयरपोर्ट पर काम चल रहा है।
हम्म।
आप सोचिए, चिंता ये विषय है।
बिल्कुल।
रक्सौल बनना था, गोपालगंज बनना था, मुजफ्फरपुर बनना था, बीटा बनना था, भागलपुर बनना है, पूर्णिया बनना है। क्या स्थिति बना के रखे नीतीश बाबू? अरे भाई, ये कोई दूसरा नहीं चढ़ेगा, बिहारी चढ़ेंगे। जो दुनिया में बिहारी लोग रहते उन्हीं को तो घर आना है।
बिल्कुल।
और नरेंद्र मोदी जी ने तो हवाई चप्पल वाले के लिए व्यवस्था किया है।
हम्म।
तो अब जो ट्रेन में चलते थे वो प्लेन में चल रहा है।
हम्म।
तो इस संकल्प को तभी पूरा कर पाएंगे जब हम सभी बिहार के परमंडल पे कम से कम नौ एयरपोर्ट बनने चाहिए।
हम्म।
और bhajpa की सरकार लाओ, ये सारे सपने को पूरा bhajpa कराएगी।
हम्म। हम्म। bhajpa की सरकार आएगी तो एयरपोर्ट बनेगा ही बनेगा, उस समय बाधा खत्म हो जाएगी।
एकदम कोई बाधा नहीं है ही नहीं बाधा।
हाँ।
अब देखिए, साढ़े चार सौ एकड़ जमीन है दरभंगा एयरपोर्ट, ये आपको गोपालगंज एयरपोर्ट, क्यों नहीं हैंडओवर कर रहे हो भाई?
हम्म।
सिर्फ अतिक्रमण हटाना है।
हम्म।
आपके यहाँ रक्सौल में सिर्फ कॉमर्शियल के लिए जमीन चाहिए, पूर्णिया में सिर्फ कॉमर्शियल एक्टिविटीज के लिए जमीन चाहिए, बीटा में सिर्फ कॉमर्शियल एक्टिविटी, रनवे बनाने के लिए जमीन नहीं चाहिए, सिर्फ कॉमर्शियल एक्टिविटीज के लिए जमीन चाहिए।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
क्यों नहीं कर रहे हैं भाई? हमको तो आज तक पता नहीं चलता नीतीश बाबू का।
हम्म।
पटना में सेफ लैंडिंग नहीं होता, इसके लिए कोई चिंता नहीं है नीतीश। Nitish Kumar सिर्फ और सिर्फ अपने जीने के लिए जी रहे हैं। अब बिहार के विकास, बिहार के सुशासन से उनको कोई लेना देना नहीं।
हम्म। ए- एक बार मोदी जी अ, चंपारण में आए थे और गांधी मैदान में जो है उनका बड़ा सभा लगा हुआ था, तो उन्होंने एक ऐलान किया था कि इसके बाद हम जब भी चंपारण आएंगे तो चंपारण के चीनी मिल के चीनी का ही चाय पी करके जाएंगे। लेकिन अब दिन प्रतिदिन स्थिति परिस्थिति यह है सर कि अ, चंपारण के चीनी मिल की जो जमीनें हैं माफियाओं के हाथ चढ़ रहा है और लोग उस पर अवैध तरीके से कब्जा कर रहे हैं। वो कब तक बनेगा सर?
देखिए, इसी के लिए प्रधानमंत्री जी ने इथेनॉल पॉलिसी लाया। आप समझिए कि जहां 2014 तक इस देश में मात्र 2% इथेनॉल यूज होते थे, आज 10% हो गए। और टारगेट है कि अगले 5 वर्षों में हम 20 से 30% इथेनॉल का प्रयोग करें।
और बिहार में लगभग 27 जगह इथेनॉल प्लांट लगाने का काम शुरू किया गया। राज्य सरकार जहां जहां सहमत हुए इन चीजों को हम करते जा रहे हैं। 27 जगह इथेनॉल प्लांट जो हमारे फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स है उसके जगह पर इथेनॉल प्लांट लाया, जो सड़ा गला हमारा फूड प्रोडक्ट है उसका यूटिलाइजेशन हो।
हम्म,
तो ये पूरी स्थिति को बनाने के लिए नरेंद्र मोदी जी की सरकार काम कर रही है। लेकिन दुर्भाग्य है कि Nitish Kumar की सरकार सिर्फ और सिर्फ प्रधानमंत्री का सपना देख सकती है, इससे अधिक कुछ नहीं।
हम्म। और जाते जाते एक लास्ट सवाल आपसे ले लेंगे सर। 2014 में जब पहली बार बीजेपी की सरकार जो है केंद्र में बनी थी इधर में, तो उस समय मोदी सरकार ने एक तरह का बहुत बड़ा अभियान चलाया, हर लोगों के घर तक गैस सिलेंडर पहुंचा दिए। उज्ज्वला योजना के तहत महिलाएं काफी खुश थी, लेकिन उस समय गैस की जो कीमत थी बेहद कम थी, पाँच छह सौ में मिलता था और डेढ़ डेढ़ दो सौ रुपए जो लोगों को सब्सिडी भी मिल जाया करती थी। लेकिन अब कुछ दिनों से लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि हमारे घर में सिलेंडर तो है लेकिन गैस डलवाने के लिए पैसे नहीं, चूंकि बारह सौ तेरह सौ रुपए जो है गैस की कीमत हो गई। तो बिहार के लोग कब तक उम्मीद करें कि ये गैस की जो महंगाई है और बाकी महंगाई कब तक कम हो जाएगी?
देखिए, महंगाई तो देश में नहीं है। आप पाकिस्तान चले जाइए 27%, आप चाइना चले जाइए 22%, अमेरिका चला जाइए 32%, हिंदुस्तान में 5% से भी नीचे है। एक दूसरा है कि जब अटल बिहारी वाजपेयी जी ने गैस को छोड़ा था तो इस देश में गैस की कीमत थी एक सौ पंचानवे रुपया। जब गैस को जब मनमोहन सिंह ने सत्ता छोड़ा तो उस गैस का दाम हो गया था साढ़े छह सौ रुपया, और आज कितने हैं?
साढ़े बारह सौ।
साढ़े बारह सौ, बारह सौ ने ग्यारह सौ छत्तीस रुपया या कुछ ऐसे है, तो दुगने भी नहीं हुए।
हम्म। हम्म।
और मनमोहन सिंह के समय में तीन गुना बढ़ा, साढ़े तीन गुना, और हमारे राज्य में दुगना भी नहीं हुआ। तो यही है, लोग को पीछे के इतिहास से समझना पड़ेगा।
हम्म।
मैं जब बिहार की राजनीति में आया था उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में, मेरा तनख्वाह, सरकारी तनख्वाह छः हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया था।
हम्म।
आज सरकार विधायक मंत्रियों को दो लाख रुपया देती, कितने डिफरेंस हुए?
हम्म। हम्म, बहुत बहुत ज्यादा बढ़े।
तो देखिए, समय के हिसाब से चीजें बदलती है, लेकिन मेरा मानना इसके बावजूद मैं जरूर प्रधानमंत्री जी से जब भी व्यक्तिगत मेरी मुलाकात होगी आग्रह करूंगा कि हमारी जो बहनें हैं इसके लिए गैस के सब्सिडी को बढ़ाना चाहिए,
हम्म। बढ़ाना चाहिए। और अंतिम सवाल सर, पटना में एक पार्क था जिसका नाम अटल पार्क था, जो अटल बिहारी वाजपेयी जी के नाम पे रखा गया था, लेकिन कल बिहार के पर्यावरण मंत्री तेजू भैया के द्वारा जो है उसका नाम बदल के कोकोनट पार्क रख दिया गया, इस पे क्या कहना चाहेंगे?
उसकी हिम्मत नहीं है किसी का।
हम्म।
लालू प्रसाद जी के परिवार की हिम्मत है क्या अटल जी का नाम मिटा देगा?
हम्म।
मिटा देगा तो बिहार की जनता उसको मिटा देगी।
हम्म।
और स्पष्ट रहिए, नाम यदि बदल दिया तो सरकार जनता बदल देगी और जनता सरकार बदल देगी तो जो नाम बदलने का प्रयास है फिर से स्थापित कर दूंगा।
हम्म। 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 हाँ, मतलब कि नाम बदलेगा नहीं सर,
किसी भी कीमत पर नहीं।
हाँ।
अटल बिहारी वाजपेयी जिस देश के प्रधानमंत्री रहे और किसी की हिम्मत नहीं है, जो बदलेगा उसी को बदल देंगे।
हम्म। और बाकी हमारे साथ Samrat Chaudhary जी हैं जिन्हें आप सुन रहे थे, और मुझे लगा कि बिहार के तमाम विषयों पे मुझे चर्चा करना चाहिए था, हर विषय पे मैंने चर्चा किया। बाकी इस पूरी वीडियो को देख करके आपका जो भी विचार होगा अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर डालिएगा। जय हिंद, जय बिहार।